Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम NET के पाठ्यक्रम में संकलित इकाई 9 निबंध के अंतर्गत संस्कृति और सौंदर्य निबंध के परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इस निबंध के महत्वपूर्ण बिंदुओं को। हिंदी के शीर्षस्थ शोधकार, समालोचक, निबंधकार नामवर सिंह का जन्म सन 1926 ईस्वी में बनारस, उत्तर प्रदेश में हुआ था। ये हजारी प्रसाद द्विवेदी के प्रिय शिष्य रहे हैं। ये प्रगतिशील आलोचना के प्रमुख हस्ताक्षर थे। इन्होंने जनयुग तथा आलोचना दो हिंदी पत्रिकाओं का संपादन भी किया। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कहानी नई कहानी, छायावाद, इतिहास और आलोचना, कविता के नए प्रतिमान, दूसरी परंपरा की खोज, वाद विवाद संवाद इत्यादि। नामवर सिंह की उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में प्रकाशित पुश-, प्रकाशित पुस्तक दूसरी परंपरा की खोज आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के चिंतन और सृजन में विद्यमान मौलिकता को रेखांकित करती है। आठ अध्यायों की इस पुस्तक में प्रत्येक अध्याय का प्रस्थान बिंदु आचार्य द्विवेदी की कोई ना कोई कृति है। इस पुस्तक में नामवर जी द्विवेदी जी को दूसरी परंपरा का जनक मानते हुए उनके समस्त सैद्धांतिक और व्यवहारिक आलोचना का सारगर्भित विवेचन प्रस्तुत करते हैं। इसी क्रम में उन्होंने संस्कृति और सौंदर्य नामक निबंध में द्विवेदी जी के संस्कृति एवं सौंदर्य संबंधी कोण की व्यापकता और प्रासंगिकता का उद्घाटन किया है। इस लेख में डॉक्टर नामवर सिंह ने दो बातों, संस्कृति और सौंदर्य पर गंभीरतापूर्वक विचार किया है। संदर्भ उन्होंने द्विवेदी जी का ही दिया है, मगर उसी बहाने इन विषयों पर डॉक्टर नामवर सिंह ने अपना विचार भी रखा है, जो इन विषयों को समझने की दिशा में महत्वपूर्ण है। इनकी विवेचनाओं से संस्कृति और सौंदर्य का असली रूप सामने आया और पारंपरिक गलत व्याख्याओं और धारणाओं से मुक्ति मिली। संस्कृति और सौंदर्य नामक निबंध में नामवर सिंह ने हजारी प्रसाद द्विवेदी की सौंदर्य, सौंदर्यात्मक दृष्टि का मूल्यांकन किया है, जहां सौंदर्य विद्रोह का ही दूसरा नाम है।
आइए देखते हैं इस निबंध के सारांश को। संस्कृति को लेकर समय समय पर तरह तरह से विचार विमर्श होता रहा है। कुछ राजनीति प्रेरित तो कुछ स्वार्थ प्रेरित। इस विमर्श द्विवेदी जी ने संस्कृति के जिन बुनियादी गुणों की ओर इशारा किया था, उस पर पर्दा डालकर सभी विश्लेषक खुद को संस्कृति के नए विमर्शकार के रूप में स्थापित करने लगे। एक राजनीति से प्रेरित होकर दिनकर जी ने संस्कृति के चार अध्याय की रचना की और मिश्र संस्कृति के स्वरूप को स्थापित किया। तो दूसरी राजनीति के तहत अज्ञेय ने संस्कार धर्म, धर्मी संग्राहक संस्कृति की वकालत की। नामवर जी लिखते हैं, यदि दिनकर की मिश्र संस्कृति की एक राजनीति है तो अज्ञेय की संस्कार धर्मी संग्राहक संस्कृति भी भी किसी और राजनीति के अनुसंग से बच नहीं जाती। नामवर जी का इशारा साफ समझा जा सकता है। द्विवेदी जी ने भारतीय संस्कृति का सच उजागर करते हुए कहा था कि वह गंधर्व, यक्ष, किन्नर आदि आर्येतर जातियों के विश्वासों और सौंदर्य कल्पनाओं का सबसे अधिक ऋणी है। उनकी यह स्थापना किसी खास मकसद की उपज नहीं थी और ना ही किसी तरह की राजनीति से प्रेरित। वह तो उनके अतीतकालीन साहित्य के अध्ययन और चिंतन की स्वाभाविक अभिव्यक्ति थी। असल में संस्कृति को लेकर दक्षिणपंथी सोच हमेशा विशुद्धतावाद पर जोर देती रही है। इस विशुद्धता पर न केवल वह गर्व करती रही है, बल्कि इस आर्य संस्कृति आर्य संस्कृति को वह सर्वश्रेष्ठ भी मानती रही है और इसके लिए वह तरह तरह का तर्क भी करती रही है। इसका विरोध करते हुए द्विवेदी जी लिखते हैं, देश और जाति की विशुद्ध संस्कृति केवल बात की बात है, सब कुछ में मिलावट है, सब कुछ अविशुद्ध है। द्विवेदी जी यह भली भांति समझते थे कि भारतीय संस्कृति का स्वरूप आर्येतर जातियों का आर्य आर्येतर जातियों की देन को स्वीकार किए बिना निर्मित नहीं होता, मगर आर्य संस्कृति के विशुद्धतावादी पक्षधर इसे कतई स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। द्विवेदी जी ने इसी सोच पर हमला किया था। नामवर जी ने ठीक लिखा लिखा है और सच कहा जाए तो आर्य संस्कृति की शुद्धता के अहंकार पर चोट करने के लिए ही अशोक के फूल लिखा गया है, प्रकृति वर्णन के लिए नहीं। यह निबंध द्विवेदी जी के शुद्ध पुष्प प्रेम का प्रमाण नहीं।
बल्कि संस्कृति दृष्टि का अनूठा दस्तावेज है। दिनकर जी के संस्कृति चिंतन को अज्ञेय जी ने मिश्र संस्कृति का आग्रह करार देते हुए उसे राजनीति प्रेरित बताया था। अज्ञेय जी संस्कृति की संग्राहकता पर जोर देते हैं और उसके मूल रूप को शुद्ध मानते हैं। द्विवेदी जी का मत इन दोनों से भिन्न है। द्विवेदी जी संस्कृति के दोनों पक्षों संग्राहकता संग्राहकता और त्याग दोनों पर जोर देते हैं। द्विवेदी जी के चिंतन को आगे बढ़ाते हुए नामवर जी समकालीन संदर्भों में संस्कृति के प्रति आसक्ति या मोह को जड़ता बताते हैं। नामवर जी ने मिश्र संस्कृति और विशुद्ध संस्कृति की राजनीति पर प्रहार किया। कुल मिलाकर नामवर जी द्वारा इस निबंध के माध्यम से द्विवेदी जी के संस्कृति चिंतन को उजागर करने का मूल उद्देश्य यही था कि तथाकथित खुद को आधुनिक और प्रगतिशील समझने वाले संस्कृति को लेकर कितने जड़ हैं, जबकि संस्कार एवं विचार से पूर्णतः धार्मिक और स्वभाव से आचार्य और कुछ हद तक दक्षिणपंथी समझने वाले द्विवेदी जी का संस्कृति चिंतन कितना प्रगतिशील एवं उदार है। द्विवेदी जी के अनुसार शुद्ध संस्कृति का आग्रह एक प्रकार का मोह है जो बाधा उपस्थित करता है। यह संस्कृति के क्षेत्र में वर्जनशीलता को जन्म देता है। पुराने के प्रति संस्कार वश मोह होता है, परंतु यह भी सच है कि प्राचीन काल की बहुत सारी उपयोगी एवं संगत मान्यताएं समय के प्रभाव में अनुपयोगी एवं अप्रासंगिक हो जाती है। द्विवेदी जी को मोहासक्त संस्कृति भक्तों से बार बार टकराना पड़ रहा था और उसी चिंतन परंपरा को आगे बढ़ाते हुए डॉक्टर नामवर सिंह भी इस मोह शक्ति पर प्रहार कर रहे हैं और इस विश्लेषण में द्विवेदी जी की हिंदू आचार्य वाली छवि की जगह एक प्रगतिशील विचारक वाली छवि भी छवि भी बनती चलती है और इसके ठीक विपरीत अस्तित्ववादी नास्तिक आस्था वाले समय के प्रभाव में कैसे दक्षिण पंथ की ओर झुकते गए, इस ओर भी संकेत होता चलता है। सौंदर्य को प्रगतिशील चिंतन के आरंभ के पहले तक केवल अभिजात्य का ही हिस्सा समझा जाता रहा। पहली बार प्रेमचंद ने सौंदर्य के अभिजात्य परिभाषा और चिंतन को चुनौती देते हुए लिखा है कि सौंदर्य केवल महलों में ही नहीं बल्कि मेड़ पर बैठी बच्चे को दूध पिलाती उस पिचकी गाल वाली औरत में भी हो सकती है।
तब उनका इशारा इसी प्रगतिशील सौंदर्य चेतना की ओर था। परंपरावादी कहे जाने वाले द्विवेदी जी की सोच भी इस प्रगतिशील चेतना की पूर्ववर्ती कड़ी थी, जिसको वर्णित करने का प्रयास यहाँ नामवर जी ने किया है। सौंदर्य को परिभाषित करते हुए द्विवेदी जी कहते हैं, जो संपत्ति परिश्रम से नहीं अर्जित की जाती और जिसके संरक्षण के लिए मनुष्य का रक्त पसीने में नहीं बदलता, वह केवल कुत्सित रुचि को प्रश्रय देती है। सात्विक सौंदर्य वहाँ है जहाँ चोटी का पसीना एड़ी तक आता है और नित्य समस्त विकारों को धोता रहता है। द्विवेदी जी की इस सौंदर्य परंपरा को डॉक्टर नामवर सिंह निराला के सौंदर्य बोध से जोड़ते हैं और प्रगतिशील सौंदर्य चेतना का आधुनिक क्रम निर्धारित करते हैं। द्विवेदी द्विवेदी जी की इस सौंदर्य चेतना का स्रोत लोक संस्कार था, किंतु इस लोक में सौंदर्य चेतना सुसुप्त अवस्था में पड़ी है, क्योंकि जिस समय सामान्य जनता को पेट भर अन्न नहीं मिलता वह सौंदर्य का सम्मान नहीं कर सकती। लेकिन इसके साथ ही द्विवेदी जी द्विवेदी जी का यह भी स्पष्ट मानना था कि जो जाति सुंदर का सम्मान नहीं कर सकती वह यह भी नहीं जानती कि बड़े उद्देश्य के लिए प्राण देना क्या चीज़ है। नामवर जी इस चिंतन को विस्तार देते हुए लिखते हैं कि कोई जाति क्रांति कैसे जैसे बड़े उद्देश्य के लिए जान की बाजी लगाती है तो इसलिए कि वह सिर्फ जीना नहीं चाहती बल्कि सुंदर ढंग से जीना चाहती है। द्विवेदी जी सौंदर्य शास्त्र पर लालित्य मीमांसा नाम से एक पुस्तक भी लिख रहे थे, जो दुर्भाग्यवश अधूरी रह गई। नामवर जी कहते हैं कि ये द्विवेदी जी इस पुस्तक के माध्यम से लालित्य शास्त्र पर व्यवस्थित और सांगोपांग विचार करना चाहते थे, जो उनके जीवन की सुदीर्घ सौंदर्य चिंता और सौंदर्य साधना की स्वाभाविक परिणति थी। नामवर जी ने द्विवेदी जी की लालित्य मीमांसा के तीन सत्रों की चर्चा की है। पहले सूत्र के अनुसार द्विवेदी जी सौंदर्य को सौंदर्य ना कहकर लालित्य कहना चाहते थे, क्योंकि उनकी नज़र में मानव रचित सौंदर्य का विशेष महत्व था। इसे और स्पष्ट करते हुए नामवर जी लिखते हैं, समष्टिगत और व्यष्टिगत दोनों ही स्तरों पर द्विवेदी जी की सौंदर्य दृष्टि मूलतः मानव केंद्रित ही है। इसका अर्थ सिर्फ यही नहीं कि सौंदर्य का सृष्टा मनुष्य है, बल्कि यह भी कि सौंदर्य की सृष्टि करने के कारण ही मनुष्य मनुष्य है।
द्विवेदी जी की लालित्य मीमांसा का दूसरा सूत्र नामवर जी बंधन के विरुद्ध विद्रोह को मानते हैं। अर्थात द्विवेदी जी की दृष्टि में कला और सौंदर्य की सृष्टि विलास मात्र नहीं बल्कि बंधनों के विरुद्ध विद्रोह है। लालित्य मीमांसा के तीसरे सूत्र की चर्चा करते हुए नामवर जी लिखते हैं, द्विवेदी जी की लालित्य मीमांसा का तीसरा सूत्र है कि इस सौंदर्य एक सर्जना है, मनुष्य की सुशिक्षा का परिणाम है। द्विवेदी जी सबसे अधिक बल इसी शिक्षा अर्थात मनुष्य की सृजनशीलता पर देते थे। तीनों सूत्रों पर गंभीरतापूर्वक विचार करने के पश्चात डॉक्टर नामवर सिंह द्विवेदी जी के सौंदर्य संबंधी चिंतन का सार प्रस्तुत करते हुए कहते हैं, जीवन का समग्र विकास ही सौंदर्य है। यह सौंदर्य वस्तुतः एक सृजन व्यापार है। इस सृजन की क्षमता मनुष्य में अंतर्निहित है। वह सौंदर्य सृजन की क्षमता के कारण ही मनुष्य है। इस सृजन व्यापार का अर्थ है बंधनों से विद्रोह। इस प्रकार सौंदर्य विद्रोह है, मानव मुक्ति का प्रयास है। निष्कर्षतः संस्कृति यह शब्द संस्कार से बना है। मानव जाति पर हुए कई संस्कार ही उनकी संस्कृति है, जिससे उन्नत करने हेतु सौंदर्य चेतना को विकसित करना अनिवार्य है। इसके लिए ज्ञान अर्जित करना और सृजनशीलता हेतु आज़ाद होना आवश्यक होता है। स्वतंत्रता एक मौलिक शक्ति है। सबकी स्वतंत्रता की ओर ध्यान देकर उन्नत समाज की उन्नत संस्कृति तक तब हो जाएगी जब मनुष्य की चेतना को लालित्य को अहम समझा जाएगा। इसके लिए मानवता धर्म का अनुस-, अनुसरण कर अनिवार्य है। तो आइए देखते हैं इस निबंध के महत्वपूर्ण पंक्तियों को। अशोक के फूल केवल एक फूल की ही कहानी नहीं, भारतीय संस्कृति का एक अध्याय है और इस अध्याय का अनंग लेख पढ़ने वाले हिंदी में पहले व्यक्ति हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगली पंक्ति, भारत को महामानव सागर कहने वाले रविन्द्रनाथ ठाकुर एक अरसे से यह बतलाते आ रहे थे कि जिसे हम हिंदू रीति नीति कहते हैं वह अनेक आर्य और आर्येतर उपादानों का मिश्रण है, किंतु यही संदेश अशोक के फूल के माध्यम से आया तो उसकी चोट कुछ और ही थी। अगली पंक्ति, इसलिए जब द्विवेदी जी कहते हैं कि सब कुछ अविशुद्ध है तो तुरंत बाद यह भी जोड़ते हैं कि शुद्ध है केवल मनुष्य की जिजीविषा। वह गंगा की अबाधित अनाहत धारा के समान सब कुछ को हजम करने के बाद भी पवित्र है। अगली पंक्ति, उल्लेखनीय है कि अज्ञेय जहाँ संस्कृति की केवल संग्राहकता की हिमायत करते हैं, वहाँ द्विवेदी जी त्याग का जिक्र करना नहीं भूलते। अशोक के फूल में ही उसी अनुच्छेद के अंतर्गत एक दृष्टा की तरह मानव जाति की दुर्दम निर्मम धारा के हजारों वर्ष का रूप साफ देखे देखते हुए वे कहते हैं, मनुष्य की जीवनी शक्ति बड़ी निर्मम है, वह सभ्यता और संस्कृति के वृथा मोहों को रौंदती चली आ रही है। न जाने कितने धर्माचारों, विश्वासों, उत्सवों और व्रतों को धोती बहाती यह जीवन धारा आगे बढ़ी है। संघर्षों से मनुष्य ने नई शक्ति पाई है। हमारे सम, सामने समाज का आज जो रूप है वह न जाने कितने ग्रहण और त्याग का रूप है। अगली पंक्ति। इसलिए द्विवेदी जी के सामने योजनाबद्ध रूप से एक मिश्र संस्कृति तैयार करने की समस्या नहीं है। समस्या यह है कि आज हमारे भीतर जो मोह है संस्कृति और कला के नाम पर, जो आसक्ति है धर्माचार और सत्य निष्ठा के नाम पर जो जड़ता है, उसे किस प्रकार ध्वस्त किया जाए। अगली पंक्ति। इस दृष्टि से यदि दिनकर का मिश्र संस्कृति की एक राजनीति है, जो अज्ञेय संस्कार धर्मी संग्राहक संस्कृति भी किसी और किसी और राजनीति के अनुसंग से बच नहीं जाती। जब वे कहते हैं कि संस्कृतियाँ प्रभाव ग्रहण करती है और अप, अपने अनुभव को समृद्ध तर बनाती है, तो उसमें एक मूल संस्कृति का अस्तित्व पहले ही से स्वीकार कर लिया गया है, जो किसी प्रभाव से पहले विशुद्ध है। अगली पंक्ति। यदि दिनकर की सामाजिक संस्कृति का संबंध राजनीति के एक पक्ष से है, तो स्वयं अज्ञेय और गोविंद चंद्र पांडे की शुद्ध संस्कृति का संबंध भी राजनीति के दूसरे पक्ष से जोड़ा जा सकता है। शुद्ध होने से वह से ही वह राजनीति से मुक्त नहीं हो जाती। अगली पंक्ति। लखनऊ विश्वविद्यालय के साहित्य का मर्म 1948 शीर्षक व्याख्यानों में उनका जो उनका जोर इसी बात पर है कि कि विवेक के परिष्करण के लिए किए गए संस्कार भी काल पाकर किसी नए सृजन के ग्रहण के लिए बाधा बन जाते हैं। कहते हैं, संस्कार शब्द का प्रयोग करते समय मुझे थोड़ा संकोच ही हो रहा है। संस्कार शब्द अच्छे अर्थ में ही प्रयुक्त होता है, परंतु मनुष्य स्वभाव से ही प्राचीन के प्रति श्रद्धापरायण होता है और प्राचीन काल से संबंध होने के कारण कुछ ऐसी धारणाओं को श्रद्धा की दृष्टि से देखने लगता है जो जब शुरू हुई होगी तो निश्चय ही उपयोगी रही होगी, परंतु बाद में उनकी उपयोगिता घिस गई और वे रूढ़ी मात्र रह गई। ऐसे संस्कार सब समय बृहत मानव पर पट पर भूमिका पर खरे नहीं उतरते। उन कालगत संस्कारों की चर्चा करने के बाद वे उन देशगत और जातिगत संस्कारों की भी की ओर भी संकेत करते हैं जो अन्य देश और अन्य जाति के विश्वासों पर आधारित साहित्य को समझने में बाधक होते हैं। संस्कार की प्रक्रिया अंततः संस्कृति के क्षेत्र में उस शुद्धिकरण की ओर ले जाती है जिसकी परिणति वर्जनशीलता में होती है। यह वही वर्जनशीलता है जिस पर भारतीय संस्कृति के बहुत से हिमायतियों को अभिमान है और हमारे यहाँ वाला ब्रह्मास्त्र इस वर्जनशील अहंकार की उपज है जिसका मुकाबला द्विवेदी जी को अक्सर करना पड़ता था। अगली पंक्ति। संकीर्ण इकहरेपन के खिलाफ संघर्ष करते हुए उन्होंने भारतीय संस्कृति की विविधता, जटिलता, परस्पर विरोधी जीवंतता और समृद्धि का पुनः सृजन किया। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत आर्येतर जातियों के अवदान की उल्लसित चर्चा का कारण यही है। यदि इस प्रयास में कहीं आर्य श्रेष्ठता के अहंकार को ठेस लगती है तो द्विवेदी जी इस बात से चिंतित नहीं दिखते। वस्तुतः यह दूसरी परंपरा की खोज का प्रयास है जिसका प्रयोजन मुख्यतः पंडितों की इकहरी परंपरा की संकीर्णता का निदर्शन है। अगली पंक्ति। प्रसंगवश द्विवेदी जी के इस प्रयास की एक परंपरा हिंदी में पहले से दिखाई पड़ती है। एक दशक पहले जयशंकर प्रसाद को भी ऐसे ही भारत व्याकुल लोगों से पाला पड़ा था, जिनके जवाब में कवि को काव्य और कला तथा रहस्यवाद आदि निबंध लिखने पड़े थे। नए काव्य प्रयोगों की प्रतिक्रिया के रूप में उन्हें भी भारतीयता की दुहाई सुनाई पड़ी थी। काव्य और कला निबंध का आरंभ ही इस प्रकार होता है कि भारतीय वांग्मय की सुरुचि संबंधी विचित्रताओं को बिना देखे ही अत्यंत शीघ्रता में आजकल आजकल अमुक वस्तु अभारतीय है अथवा भारतीय संस्कृति की सुरुचि के विरुद्ध है कह देने की परिपाटी चल पड़ी है। प्रसाद ने भी यह लक्ष्य लक्षित किया था कि ये सब भावनाएँ साधारणतः हमारे विचारों की संकीर्णता से और प्रधानता अपनी स्वरूप विस्मृति से उत्पन्न है। यह संकीर्णता और स्वरूप विस्मृति अपनी परंपरा के ऐतिहासिक और वैज्ञानिक विवेचन से ही दूर हो सकती है। किंतु प्रसाद ने अनुभव किया कि इसका ऐतिहासिक और वैज्ञानिक विवेचन होने की संभावना जैसी पाश्चात्य साहित्य में है, वैसी भारतीय साहित्य में नहीं। उनके पास अरस्तु से लेकर वर्तमान काल तक ही तक ही सौंदर्य सौंदर्यानुभूति संबंधिनी विचारधारा का क्रम विकास और प्रतीकों के साथ साथ उनका इतिहास तो है ही। सबसे अच्छा साधन उनकी अविच्छिन्न सांस्कृतिक एकता भी है। हमारी भाषा के साहित्य में वैसा सामंजस्य नहीं है। बीच बीच में इतने अभाव या अंधकार काल हैं कि उनमें कितनी ही विरुद्ध संस्कृतियाँ भारतीय रंग स्थल पर अवतीर्ण और लोप होती दिखाई देती है, जिन्होंने हमारी सौंदर्यानुभूति के प्रतीकों को अनेक प्रकार से विकृत करने का ही उद्योग किया है। अगली पंक्ति। अपनी परंपरा में इस अभाव और अंधकार काल के बावजूद प्रसाद ने रहस्यवाद शीर्षक निबंध में सौंदर्यानुभूति की परंपरा को पुनर्निर्मित करने का प्रयास किया। इस परंपरा का आरंभ भी ऋग्वेद से ही होता है, किंतु यह आर्यजन की वह परंपरा है जिसके प्रतिनिधि इंद्र हैं और जिसमें काम की पूर्ण स्वीकृति है। वह वरुण के अधिनायकत्व में विकसित होने वाली असुर परंपरा से सर्वथा भिन्न है, जो विधि विधान और विवेक को विशेष महत्व देती थी। प्रसाद ने इन दोनों परस्पर विरोधी परंपराओं के विकास की मनोरंजक रूपरेखा प्रस्तुत की है और कहने की आवश्यकता नहीं कि उनकी दृष्टि में जीवन में काम को पूर्णतः स्वीकार करके चलने वाली आनंदवादी परंपरा ही मुख्य है, अथक काम्य भी। अगली पंक्ति। विचार और वितर्क 1945 में संकलित अपने एक आरंभिक निबंध हमारी संस्कृति और साहित्य का संबंध में लिखा है कि सबसे अधिक आर्येतर संस्रव साहित्य और ललित ललित कलाओं के क्षेत्र में हुआ है। अजंता के चित्रित सांची, भरहूत आदि में उत्कीर्ण चित्र और मूर्तियाँ आर्येतर सभ्यता की समृद्धि के परिचायक हैं। महाभारत और कालिदास के काव्यों की तुलना करने में जान करने में जान पड़ेगा कि दोनों दो चीज़ें हैं, एक में तेज है और तेज है दीप्तता है और अभिव्यक्ति का वेग है, तो दूसरे में लालित्य है, माधुर्य है और व्यंजना की छटा है। महाभारत में आर्य उपादान अधिक है, कालिदास के काव्यों में आर्येतर। जिन लोगों ने भारतीय शिल्प शास्त्र का अनुशीलन किया है वे जानते हैं कि भारतीय शिल्प में कितने आर्येतर उपादान हैं और काव्यों तथा नाटकों में उनका कैसा अद्भुत प्रभाव पड़ा है। पता चलना पता चला है कि सांची, भरहूत आदि के चित्रकार यक्षों और नागों की पूजा करने वाली एक सौंदर्य प्रिय जाति थी, जो संभवतः उत्तर भारत से लेकर असम तक फैली हुई थी। बहुत सी ऐसी बातें कालिदास आदि कवियों ने।
इन इन सौंदर्य प्रेमी जातियों से ग्रहण की है, जिनका पता आर्यों को ना था। कामदेव और अप्सराएं उनकी देव देवियां हैं। सुंदरियां सुंदरियों के पदाघात से अशोक का पुष्पित होना उनके धार की चीज़ है। अलकापुरी उनका स्वर्ग है। इस प्रकार की अन्य अनेक बातें उनसे और उन्हीं की तरह अन्य अन्यान्य आर्येतर जातियों से महाकवि ने ली है। इसी क्रम में आगे भरत मुनि के नाट्य शास्त्र के बारे में भी उसके आर्यों की विद्या ना मानने वाले मत का जिक्र करते हुए कहते हैं, शुरू में एक कथा में बताया गया है कि ब्रह्म ने नाट्यवेद नामक पांच पांचवें वेद की सृष्टि की थी। अगर आर्यों के वेदों से इसका कुछ भी संबंध होता होता तो पंडितों का अनुमान है इस कथा की ज़रूरत ना हुई होती। वास्तव में भारतीय नाटक पहले केवल अभिनय के रूप में ही दिखाए जाते थे। उन उनमें भाषा का प्रयोग करना आर्य संशोधन का परिवर्धन है। अगली पंक्ति। प्रसाद ने कहा है, संस्कृति सौंदर्य बोध के विकसित होने की मौलिक चेष्टा है। अगली पंक्ति। द्विवेदी जी भी सौंदर्य को अतिरिक्त मानते हैं और मानते हैं, किंतु उनके अतिरिक्त का अर्थ वह है जो आनंदवर्धन कृत लावण्य की परिभाषा में है। वह किसी वस्तु के प्रसिद्ध अवयवों में से कोई भी नहीं है, उनसे अतिरिक्त है और फिर भी उन अवयवों को छोड़कर नहीं रह सकता। सो सौंदर्य रूप नहीं है, लेकिन रूप को छोड़कर रह भी नहीं सकता। इस शास्त्रीय परिभाषा से द्विवेदी जी जीवन के लिए जो निष्कर्ष निकालते हैं वह द्रष्टव्य है। कहते हैं, जीवन को सुंदर ढंग से बताने के लिए भी जीवन का एक रूप होना चाहिए। बहुत से लोग कुछ भी ना करने को भलापन समझते हैं, यह गलत धारणा है। सुंदर जीवन क्रियाशील होता है, क्योंकि क्रियाशीलता ही जीवन का रूप है। क्रियाशीलता को छोड़कर जीवन का सौंदर्य टिक नहीं सकता। अगली पंक्ति। किंतु उन संकीर्णतावादी क्रांतिकारियों से द्विवेदी जी सहमत नहीं हैं जो मनुष्य के भविष्य को सुखी बनाने के नाम पर आज उसके सौंदर्य प्रेम को किसी न किसी बहाने कुचल देना चाहते हैं। अंतिम दिनों में लिखित परंपरा और आधुनिकता शीर्षक लेख में वे कहते हैं, जो मनुष्य को उसकी सहज वासनाओं और अद्भुत कल्पनाओं के राज्य से वंचित करके भविष्य में उसे सुखी बनाने के सपने देखता है, वह ठूंठ तर्कपरायण कठमुल्ला हो सकता है, आधुनिक बिल्कुल नहीं। वह मनुष्य को समूचे परिवेश से विच्छिन्न करके हाड़ मांस का यंत्र बनाना चाहता है, यह ना तो संभव है ना वांछनीय। अगली पंक्ति।
इसलिए द्विवेदी जी मनुष्य की समस्त रचयिता रचयित्री आनंदिनी वृत्ति का विकास आवश्यक समझते हैं, क्योंकि चित्रकला, मूर्तिकला, वास्तुकला, धर्म विधान और साहित्य के माध्यम से उसी वृत्ति को अभिव्यक्ति मिलती है। अगली पंक्ति। पहला सूत्र है कि सौंदर्य को सौंदर्य ना कहकर लालित्य कहना चाहते हैं, क्योंकि प्राकृत प्राकृतिक सौंदर्य से भिन्न किंतु उसके समानांतर चलने वाले मानव रचित सौंदर्य उनकी दृष्टि में विशेष महत्वपूर्ण है। लालित्य वह इसलिए है कि मानव द्वारा लालित्य लालित है। सौंदर्य की इस मानवतावादी धारणा का स्रोत द्विवेदी जी ने अपनी परंपरा से ही ढूंढ निकाला। वह स्रोत है भरत मुनि का नाट्य शास्त्र। अगली पंक्ति। सौंदर्य को मनुष्य लालित मानने का दूसरा स्रोत है तांडव और लास्य का अंतर। पुराण गाथा के अनुसार शिव का तांडव रस भाव विवर्जित नृत्य है, जबकि पार्वती का लास्य रस भाव समन्वित नृत्य है। द्विवेदी जी इससे यह संकेत ग्रहण करते हैं कि तांडव का तांडव यहाँ मानव पूर्व तत्वों का स्वतः स्फूर्त विकास है, वहाँ लास्य मानवीय प्रयासों का ललित रूप है। अगली पंक्ति। द्विवेदी जी की सौंदर्य दृष्टि मूलतः मानव केंद्रित ही है। इसका अर्थ सिर्फ यही नहीं है कि सौंदर्य का सृष्टा मनुष्य है, बल्कि यह भी कि सौंदर्य की सृष्टि करने के कारण ही मनुष्य मनुष्य है। द्विवेदी जी की लालित्य मीमांसा का दूसरा सूत्र यह है कि यह बंधन के विरुद्ध विद्रोह है और बंधन द्रोही व्याकुलता को रूप देने का प्रयास है। नृत्य के संदर्भ में इसी बात को जड़ के गुरुत्वाकर्षण पर चैतन्य की विजयी इच्छा कहा गया है। अगली पंक्ति। द्विवेदी जी की लालित्य मीमांसा की की तीसरा सूत्र यह है कि सौंदर्य एक सर्जना है, मनुष्य की सी सी शिक्षा का परिणाम।